नमस्कार दोस्तों, आज की video में बताने वाला हूं कि आप Instagram को kaise use kar sakte hain aur आप Instagram पर अच्छी तरह से post kaise upload kar sakte hain जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा like मिले। मैं अपने Instagram प्रोफाइल को ओपन कर लेता हूं और आपको ओपन करके दिखाता हूं। देखिए दोस्तों, ये मेरा Instagram का जो आइकन है इस पर मैं क्लिक कर देता हूं और देखिए दोस्तों ये ओपन हो गया है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि अब हमें इस प्रोफाइल के आइकन पर आ जाना है। दोस्तों मैंने प्रोफाइल को ओपन कर लिया है और दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मेरी प्रोफाइल का जो अकाउंट का नाम है वो है शाहनवाज खेमपुर। इसके साथ ही दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने 77 पोस्ट जो हैं वो कर दी हैं। 9841 मेरे फॉलोअर्स हैं, 5515 मेरे जो हैं वो फॉलोइंग हैं। दोस्तों फॉलोअर्स वो होते हैं जो हमें फॉलो करते हैं और फॉलोइंग वो होते हैं जिनको हम लोग फॉलो करते हैं। इसके साथ ही दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन भी आ जाता है और इसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपने YouTube channel का लिंक भी लगा रखा है। दोस्तों अगर आपका कोई YouTube channel है तो आप उसका लिंक ज़रूर लगाएं, क्योंकि वहाँ पर भी ट्रैफिक ज़्यादा से ज़्यादा आपका पहुंचेगा Instagram से। दोस्तों ये नीचे देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप लगा सकते हैं फ्यूचर स्टोरी प्रोफाइल पर। दोस्तों ये हमेशा प्रोफाइल पर रहेगी और इससे प्रोफाइल काफ़ी अच्छी लगती है, पर मैंने अभी तक ये नहीं लगाई है। इसके साथ ही दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी पोस्ट जो हैं वो अपलोड कर रखी है। आप भी अच्छी अच्छी पोस्ट अपलोड करें जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यू मिले और ज़्यादा से ज़्यादा आपको लाइक भी मिले। दोस्तों ये IGTV का ऑप्शन है, इसको मैं क्लिक करके दिखाता हूं। देखिए मैंने इस पर एक वीडियो अपलोड किया हुआ है जिसपे 325 व्यूज आए हुए हैं। दोस्तों बीच-बीच में आप इस IGTV पर वीडियो ज़रूर अपलोड करें, क्योंकि दोस्तों क्या होगा, इससे आपकी रीच भी बढ़ेगी, आपको व्यूज मिलेंगे। तो दोस्तों पोस्ट अपलोड करने के लिए आपको इस प्लस वाले निशान पर जो आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है। मैं इस तरह से अगर इस पर क्लिक करता हूं तो देखिए इसमें मेरे फोन की गैलरी में जो बहुत सारे फोटोज हैं वो आ जाते हैं। दोस्तों आप एक चीज का ध्यान रखें, आप जो भी फोटो सेलेक्ट करते हैं अगर वो फोटो पूरा नहीं आता है कंप्लीट तो आप यहाँ से क्लिक करके उसको छोटा कर ले, जिससे कि उसका साइज जो है वो पूरा आ जाए। इसके अलावा दोस्तों अब हमें क्या करना है कि हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। लेकिन अगर दोस्तों आपको एक से ज़्यादा फोटो लगाने हैं तो यहाँ सेलेक्ट मल्टीपल पर आप क्लिक करके एक से ज़्यादा फोटो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ।
दोस्तों इसको नेक्स्ट करने के बाद में अब ये आपको कई तरह के फिल्टर दिखा रहा है। जो भी आप फिल्टर चाहें वो यहाँ से सिलेक्ट करके लगा सकते हैं, इसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। फिलहाल मैं इसको डायरेक्ट ही अपलोड करूंगा, इसमें कोई भी फिल्टर यूज नहीं करूंगा। फिलहाल मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूं और नेक्स्ट करने से पहले आप देख पा रहे हैं ये कंट्रास्ट का ऑप्शन, अगर आप चाहें तो इसका कंट्रास्ट भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आती है। मैं इसको डन कर देता हूं और इसके बाद नेक्स्ट भी कर देता हूं। दोस्तों अब ये हमारी पोस्ट जो है वो इंपोर्ट सही तरीके से हो गई है। अब हमें यहाँ पर एक अच्छा सा title देना है। दोस्तों आप जो भी चाहें वो title दे सकते हैं, जो भी आपको आपकी पोस्ट से रिलेटेड हो। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आप किसी को अपने फ्रेंड्स को टैग करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप टैग कर सकते हैं। अगर आप लोकेशन ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोकेशन को भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये, ये अगर हम इसको ऑन कर देंगे इस तरह से तो फिर क्या होगा कि पोस्ट हमारी Instagram पर तो अपलोड होगी ही, इसके साथ ही ये हमारे फेसबुक, ट्विटर और टम्बलर के अकाउंट पर भी शेयर हो जाएगी। दोस्तों अगर आपके ये अकाउंट बने हुए हैं तभी आपके इन अकाउंट पर पोस्ट अपलोड होगी। सब कुछ फिल करने के बाद में आप डिस्क्रिप्शन डालें और डिस्क्रिप्शन के नीचे आप करीब 8-10 टैग जरूर लगाएं। दोस्तों वैसे तो Instagram पर 32 टैग तक लगा सकते हैं, पर आप 32 ना लगाएं, लगभग 8-10 टैग तो लगा ही दें। दोस्तों ये सब कंप्लीट करने के बाद में आप इसे शेयर पर क्लिक करके पोस्ट को शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से Instagram की पोस्ट को अपलोड किया जाता है। दोस्तों video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने अभी तक हमें Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप हमें Instagram पर फॉलो जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।